इतना मैं ज़रूर बोलूँगा कि लोग ज़जशक्ती पार्टी रामविलास के मौजूदा बिहार में राजनितिक घटना चक्र को देखते वे कई सारी चिंताएं, कई सारे कंसर्ण्स हम लोगों के रहे हैं ये कंसर्ण्स और जादा तब बढ़ जाते हैं जब कोई अधिकरे जानकारी सामने नहीं आती है मीडिया के माध्यम से कई तरीकों के क्यास सामने आते हैं, कई तरीकों की संभावनाए सामने आती है पर हकीकत क्या चल रही है, ये सही जानकारी जानना जरूरी था पिछले दो-तिन दिन से इसलिए मैंने इस बात को स्पष्ट किया हुआ था कि जब तक अधिकरे जानकारी नहीं आती है, तब तक इसके उपर बियान बाजी करना अगर-मगर के प्रशनों के जवाब देने का कोई मतलब नहीं है इसलिए दो दिन तक मैंने इसके उपर कुछ कहा नहीं था आज इतना जरूर है कि मेरे और इस दोरान मैं जरूर भारतिय जन्ता पार्टी के शीष नहीतरत के संपर्ग में था ये जानकारी जरूर प्राप्त हो रही थी कि कुछ चीज़ें हैं जिसको लेकर जो सुक्भुगाहट है वो सही है आज उन तमाम विशो पर मेरी भारतिय जन्ता पार्टी के राष्टिय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी केंद्रे ग्रह मंत्री आदरनी आमिशा जी से मुलाकात हुई लोग जन्शक्ती पार्टी रामविलास ने अपनी तमाम बातों को अपने तमाम कंसर्ण्स को अपनी तमाम चिंताओं को उनके समक्ष मजबूती से रखा है उनके द्वारा भी एश्यूरेंस कई विश्यों पर दिया गया है कई विशे हैं जिस पर विस्तार में हम लोग की चर्चा हुई लगबग आदे घंटे तक ये बैठक चली है हर मुद्दे पर हम लोग उन्ने चर्चा की है ये चर्चाएं अभी और आगे भी चलेंगी लोग सबा का चुनाओं भी सर पर है सीटों को भी लेकर कई और विशे हैं जिसको लेकर चर्चा होनी है आज की तारीक में मैं इतना मैं जरूर कह सकता हूँ कि परिस्तियां गडबंधन को देखकर बोलें तो काफी सकारात्मक है लोग जन्शक्ती पार्टी रामविलास के जितने कंसर्ण्स हैं उनको जरूर गम भीड़ता से एड्रेस किया जा रहा है आने वाले दिनों में स्ति परिस्ति और सफष्ट होगी उसके आधार पर पार्टी अपना फाइनल स्टैंड उस वक्त आप लोग पसाँ है नितीश कुमार का स्वागत आप करेंगे चूंकि 2020 के विदान सवाचुना में उसके बात लाता है अप नितीश कुमार पहले ये क्लियर तो हो जाए कि मुख् अधिकल कोशन है इसका जवाब तभी दिया जाएगा जब अभी तो फिलाल वो महागडबंधन का हिस्सा है आज की तारीक में वो जिस सरकार के मुख्यमंत्री है वो महागडबंधन की सरकार है जब वो स्तीफा दे देते हैं और जब इदर आने की आपचारिक घोशना कर द जबूती से हम लोग आज ची तारीक में हम लोग एंडिय का हिस्सा है आज जितने भी कंसर्ण्स में आधनिये के इंद्रे घ्रहमंत्री जी के समक्ष भारती जंता पार्टी के रश्टी अध्यक्ष जी के समक्ष रखने गया एक सहयोगी के नाते ही मैं वहाँ पर गया था एक सहयोगी के नाते ही मुझे आशुषन दिया है और आने वाले दिनों में जैसे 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 पड़ते और खुलेगी जैसे जैसे चीजे और सामने आएएंगई तर थे और सामने आएंगे उसके अधार पर पार्टी अंधाए नि करते रहरे हैं, कानून दवस्था को लेक आज पर दो आज है आज पर पूंद आ रहा हूँ